हेलो फ्रेंड्स वेलकम बेक टो हिंदी मिरर चैनल सभी स्टूडेंट्स का हिंदी मिरर पर्फिर से स्वागत है जितने भी स्टूडेंट्स हैं उत्राखन ओपन उनिवस्टी के अगर वो हम से जूड़का तयारी कर रहे हैं तो सबके लिए best wishes के साथ हम आज की वीडियो लेकर आए हैं कल सबका English का पेपर है हम previous paper 301 पहले ही upload कर चुके हैं और आपका 201 भी upload कर चुके हैं जो BF 3rd year के students हैं जो BF 1st year के 2nd year के students हैं वो अपने previous paper देख लें हमने 18 और 19 का upload किया है बुक आपकी नहीं upload की है अगर आपकी book की भी queries है तो comment books में जरूर बताएं आपकी book की भी लेकिन अब इतना short time में शायदी नहीं हो पाएगा जो आपका previous paper है उसको पढ़ लीजे बाकी units में से जो important topic है उनको त्यार कर लीजे पेपर आपको पता ही है ज्यादा lengthy नहीं आ रहा है 20 question 2 करने है और आपको जो है दस नंबर वाले चार करने है तो आप 5-6 unit भी पढ़के जाएंगे और 6-6 topic भी निकाल लेंगे तब भी आपका paper अच्छा चला जाएगा 70-80% तो निकल ही होते हैं और अब जो content लेकर रहा है बीए फस्टे का है बीए इल एक 101 बीए एल एक 101 और इसमें आपके जो paper का नाम है English usage का है इसमें क्या होता है शब्दों का प्रियोग आप किस प्रकार से करेंगे इसमें यह आपका पूरी unit वाजी है लेकिन जितना भी आपका यह book में है सारा grammatical base है आपने अगर book है आपके पास तो आपने देखा होगा सारा grammatical है तो जिनकी grammar अच्छी है तो वो अच्छे से कर पाएंगे इस paper को तो हम थोड़ा बहुत आपको बता देते हैं book wise की आपको किस प्रकार से अपनी तयारी करनी है जैसे कि हम लोग आपको बताते है है चले बने रही है हिंदी मेर की साहर सबस्क्राइब नहीं किया तो कर दीजे पैल आइकन हिट के हैं नहीं किया तो कर दीजिये और साथ में एक लाइक तो बनता है कर दीजे वीडियो शुरू हो चुकी है साथ में शेयर कर दीजिए सभी students को जो की बीए फष्टर की students है उ आपको पता ही है ये उत्राकरन open university की book है आपके पास होगी school of humanities यहां पर पहले हम unit चेक करेंगे unit में कितनी unit है आपकी यहां पर दी गही है आपकी total unit है 18 ठीक है अब 18 unit में से हमें क्या-क्या पढ़ना है article तो आपको पढ़ने की जरुबत नहीं है मैंने previous paper देख रही थी आपक तो ज्यादत तर वहाँ पर फिलिंदा ब्लैंक जैसे आर्टिकल के फिलिंदा ब्लैंक बनने हैं यहाँ पर आपके यह पास्टैंस वगारा जो पढ़ जाएंट परफेक्टैंस हैं यह चेंज करने हैं, मॉडल्स हैं, टाइप ओफ सेंटैंस हैं तो इस तरह से definition ही सिर्फ पूछी गई है इनकी ठीक है और जैसे यहाँ पर यह preposition है तो preposition के ही मैं देख रही थी कि वहाँ पर 20 questions पूछे गए हैं यही pattern है आपका grammar का जो pattern है जादत तर आपके flinda blanks या फिर आपके questions MCQ base आएंगे क्योंकि यहाँ पर question इसी तरह से बन सकते हैं या फिर यह करेंगे कि definitions आप से पूछ लेंगे प्रिवेस पेपर तोड़ा मैं आपको upload करूंगी एक दो घंटे के बाद तो उसमें तोड़ा आपको idea हो जाएगा कि किस प्रकार से आपका paper आता है अब चलते हैं unit wise की किस तरह से आपको पढ़ना है अब article में आप क्या पढ type है ठीक है तो हम चैक कर लेते हैं अब यहां पर यह बुक में क्या पताएंगे आपको type of articles पढ़ लीजिए type जो की जो हमने और book upload की थी वहां पर unit में ही सारा उन्होंने बता दिया था कि इसके अंदर यह content है यहां पर तो आपको यह खुद से बनाकर पढ़कर सीखने पढ लीजे अब पेपर में जो आपका आएगा देखे इस तरह से questions बनेंगे आपके यूज ओफ आर्टिकल ए एन और दा अब इस तरह से sentence देंगे तो आपको यहां पर यह article फिल करने होंगे sound वाला पढ़ना चाओ पढ़नों लेकिन article फिल वाला तो पढ़ी लीजे अब चलते ह हैं आपकी second unit पर second unit में देख लेते हैं क्या है first unit में तो article की type पढ़ लीजे और यह जो फिलिंदा blanks में आएंगे exercise इनको आप कर लीजे practice कर लीजे इसकी इसमें क्या है जितनी जादस जादा practice करेंगे उतना आपको knowledge होगी यह पढ़ने से काम ने चलता grammar जो होती है वो practical base हो अब आगए हम ब्लॉक टूपर यहाँ पर जो थर्ड यूनिट में है simple present tense, present tense, past tense तो इनके बारे में आपको यहाँ पर पढ़ना है simple future, future perfect and perfect continuous tense तो इनकी definition याद कर लीजे फिर यहाँ पर सबसे पहले इन्होंने लिया है simple present and present continuous tense अब यहाँ पर इन्होंने क्या लिया है देख simple present इसका concept देख लीजे फिर वही पर learn concept देख लीजे summary तो खेनी देखनी अब देख लीजे यहाँ पर थोड़ा आपको अंदर भी बता देते हैं जिससे आपके अच्छे से समझ में आ जाए यहाँ पर यह पूरा टैली कर लीजे क्योंकि यह बुक बहुत अच्छी है और अ इसकी जो content है बहुत ही अच्छा है और इतनी अच्छी बुक grammar की आपको कहीं नहीं मिल सकती जितनी अच्छी बुक यह है क्योंकि grammar आप जो है अलग से भी सीखने जाते हैं English अगर आपको सीखनी है तो यह book आपके लिए बहुत ही beneficial रहेगी इस book को अच्छे से context जिसको अच्छे से पढ़ेंगे ही वैसे भी आप इसको अच्छे से पढ़िए तो आपकी मुझे लगता है grammar बहुत अच्छे हो जाएगी चलिए अभी आते हैं पर आपका जो है वह हो चुका है टेंस पर जेंट परफेक्ट हैं टेंस में आपको सेम ही चीज़े पढ़नी है तोड परसन में क्योंकि इस तरह के आपके संटेंस आएंगे अब इन संटेंस में जब आप पढ़ेंगे तभी तो उन संटेंस को कर पाएंगे क्योंकि जब तक आपके सामने पेपर प्रिवेस पेपर नहीं होगा मुझे लगता है आप नहीं कर पाओगे इसको तो प्रिवेस पे पर हम आचुके देख लिजिए सब में एक ही चीज़ है आपको कंसेट करना कंसेट ही किलियर करना है और वो जो उसमें चार्ट दिये गए हैं उन चार्ट को बहुत अच्छे से अगर आपने चार्ट अच्छे से पढ़ लिया ना तो फिर कैसा भी सेंटेंस आपके सामने होग आप उसको अच्छे से कर पाओगे और इसके रूल्स भी पढ़ने हैं आपको ब्लोक 3 पर हम आ चुके हैं ब्लोक 3 में हमने मॉडल्स है और टाइपस ओप सेंटेंस है अब यहां पर देखते हैं किस तरह से आपके कोशन्स निकल सकते हैं मॉडल्स में एक तो टाइप तो आ next unit पर आपकी next unit में किस तरह से आपके topic निकल कर आ रहा हैं देख लेते हैं next unit में है टाइप ओप sentence टाइप उप सेंटेंस में क्या करना है आपको इसमें सिंपल, कॉंपलेक्स, कंपाउंड, कॉंपलेक्स, कंपाउंड, यह पढ़ लीजिए इनकी डेफिनेशन आपसे पुछी जा सकते हैं ठीक है यहीं इंपोर्टेंट है बाकी मैंने पेपर देखा है तो जादा तर जो आ र यहां पर आपको देख लीजिए टाकिंग हैंस सर्विस ओफ लव इनके बारे में आपको पढ़ना है ब्लोग फोर में अब यहीं से कोशन आपका बन सकता है यह वाले जो आपके पैराज है ठीक है इनकी इसमें से हाँ इस तरह से भी कोशन पढ़ेंगे आपके पैराज दे करना है आपको एक लाइक तो करना है साथ में शेयर करना है और क्या करना है कमेंट बोक्स पर इतनी कौरी सेंड़ करनी है जल्दी ही में पेपर भी आपका अपलोड कर दोंगी तो बने रही ही हिंदी मेरी की साथ